जैहें दोस्तों मैं आपका दोस्त राधेशाम भाउसर तो यहां पे बहुत सूरज का जो लाइट है वह आ रहा है और घर में वीडियो शुट कर रहा हूं तो वहां पे भी लाइट का प्रॉब्लम आ रहा है जहां से एक ही तरफ से पूरा फोकुस आ रहा है तो मैंने सोचा क तक चलो टेर्स पे चलते हैं तो टेर्स पे परिशानी है और तो मेरे पास कुछ क्वेशन आये दोस्तों कुछ लोगों ने पूछा था मुझे कि लॉंडरी बिजनेस हमें करना है बढ़ हमें मालूम नहीं कि कौन सी काटेगरी में हम लॉंडरी बिजनेस करें ड्रैकलिंग पर आप एक वीडियो बनाई है तो मैंने सोचा कि चलो एक वीडियो बनाते हैं ये जो मैं दूंगा ना वो मेरा ओपीनियन रहेगा मैंने अब तक जो देखा है ना लॉंडरी बिजनेस में उसके अकॉर्डिंग में आपके साथ में ये सारी आइडियाज शेयर करने वाला हू तो दोस्तो लॉंडरी बिजनेस अगर करना है न तो पहले तो आप स्टार्ट कर सकते हैं अगर छोटा साई सेट अप करना है छोटा साई ये करना है आपको बिजनेस शुरू करना है तो आप आयर्निंग का बिजनेस शुरू कर सकते हैं आपके शेयर की पॉपिलेशन अच् और आप खुद अगर करना चाहते हो तो आयरनी का बिजनेस भी बेस्ट है उसके बाद में आप क्या कर सकते हो अगर आपका शहर अच्छा है थोड़ा बड़ा शहर है बड़ी-बड़ी उनियर्सिटीज है वहाँ पे जॉब ओरिंटेड लोग है वहाँ पे मेडिकल कॉलेज सब कुछ है वहाँ पे अभी तो जैसे कोरोना का सिचुएशन खतम होने लगेगा तो वापस से जब क्लाउड आएगा तब आप लॉंडरी मेड का बिजनेस शुरू कर सकते हैं लॉंडरी मेड मतलब कपड़े सिर्फ वाश करके आयरनी करके लोगों को देना वापस लोगो सबैका कपड़े सिखाए फिर उसको बाद में प्रेस वाले को दो प्रेस करें तो इतना ताइम लोगों के पास नहीं होता है तो लोग अपना काम लॉंडरी मेड सो का से करवाते हैं लॉंडरी मेड नुट कण्टि होता है वो भी अच्छा कंसेट होता है सेयात्ति शाक अ ह आपका रेंट हो गया, आदमियों का खर्च होगा, आपका ट्रांसपोर्ट हो गया, आपका शॉप का रेंट हो गया, सारा कुछ मेंटरनस आप 70-80%, 70-75% पकल लो, फिर आपको लास्ट में प्रॉफिट आएगा, 25-25%, प्रॉफिट आपको बचेगा, यह मेरा point of view है, आप अपना भी share कर सकते है, comment box आपके लिए है, तो यह हो गया, तो ironing का भी काम होता है न, तो इसमें भी आप 50-50 या 40-60% आप ironing का खर्चा पकड़ सकते हो, देख सकते हो कि आपके जो area में न, क्या लेग लोग ironing का charges ले रहे हैं, उसी साब से आपको profit भी मिलेगा, बट काम भी बहुत ज्यादा करना पड़ेगा, तब जाके आपको थोड़े बहुत पैसे दिखेंगे, फिर उसके बाद में आता है, जो सबसे ज्यादा profit वाला है उसकी बाद में करेंगे, तो उसके बाद में आता है industrialia laundry, industrialia laundry मतलब आप किसी बड़े शेहर में रहते हो न, और आपके पास जगा भी बहुत है, आप अच्छा खासा इन्वेस्ट कर सकते हो, आप employees की भी आप arrangement कर सकते हो, तो होता है industrialia laundry, industrialia laundry मतलब आप hospital का सारा काम कर सकते हो, अभी hospital का जो भी laundry hospital का का काम कर रही थी न, तो वो loss में नहीं गई, और उनका business अच्छा खासा चल रहा थ लोकडाउन में, तो वो एक हो गया, उसके बाद में lodge का काम आप कर सकते हो, traveling का काम आप कर, transport वगेरा जो होते हैं, travels company होती है, तो उनका काम आप कर सकते हो, lodges हो गए, hotels हो गए, hotels में भी काफी सारे कपड़े आते हैं, tent house का काम हो गया, यह सारा industrialia laundry में आता है दोस्तों, तो industrialia laundry में भी profit आप समझ लीजिए, क्योंकि उसमें competition बहुत जादा होता है, पैसा हो ना, तो कोई भी आदमी वो business कर सकता, ऐसा लोगों को लगता है, करते भी है लोग, और काफी unsuccess भी होते हैं, काफी लोगों को बंद भी करना पड़ता है, हमारे काफी सारे comment box में आप देख प्रूतों की, बट कुछ लोगों का एक एक दो दो साल रेंट नहीं दिया गया, तो जो मालिक जो अनर होता है जगा का, तो उसने ही machinery जब्त कर लिए, ऐसा भी मेरे पास एक example है, तो वो business होता है, वो कोई भी कर सकता है, कोई भी कर ही लेता है, उसमें क्या आपको machines चाहिए और chemical की knowledge थोड़ी बहुत चाहिए, तो वो काम लोगों को लगता है कि हम कर सकते हैं, करते भी है, 50% उसमें flop भी हो जाते हैं, क्योंकि उसमें profit margin कम है, मतलब 10 रुपे, 5 रुपे, 10 रुपे में bed sheet wash करते हैं लोग, 25 रुपे केजी में tent house का का काम करते हैं, उसमें तो चलो ठी हैं, hospital का काम करते हैं, 2 रुपे, 3 रुपे, एक जो uniform होता है न, 2 रुपे, 3 रुपे मुंबई के rate में बता रहा हूं, तो इतना कम में काम करते हैं लोग, फिर भी, 1 रुपे, 1 पीस के पीछे कमा लेंगे, इसा सोचते हैं, और 1000-2000 कपड़े हम एक दिन में wash कर लेंगे, ये म में मुंबई की बात बता रहा हूं, तो बाकी जगा पे अगर profit जादा होगा, तो आप थोड़ा सा जादा पैसा कमा सकते हो, बट इसमें बहुत जादा effort लगानी पड़ती हैं, और success के chances होते हैं, 50-50% होते हैं, effort बहुत जादा लगाना पड़ता है, मुझे नहीं पसंद है काम, और चोथी कैटेगरी होती है, तो मेरी सबसे पसंदीदा कैटेगरी है, तो वो हो गया, शू लौंडरी, सोफा, कारपेट क्लिनिंग, कुछ लोग कार का भी उसमें अड़ कर देते हैं, कार क्लिनिंग, इंटेर क्लिनिंग अगरा का, तो वो भी आप लौंडरी बिजन इसमें ही कर सकते हो, शू लौंडरी के कस्तमर आएंगे, सोफा, कारपेट क्लिनिंग के लिए लोग आएंगे, और यह एक सिंगल आदमी भी कर सकता है, इसमें ज्यादा जगहा की ज़रूरत नहीं है, आप पिक अप और रौप सर्विश से भी अपना बिजनेस ह हैं 50% profit है और ज्यादा भी हो सकता है बट थोड़ा बहुत इंवस्टमेंट भी इसमें करना पड़ता है लेकिन इसमें लाइन जो होता है ना कस्टमर्स की जो लाइन बैठने में थोड़ा सा टाइम लगता है और एक बार बैठ गए तो आपको किदर भी जाने का जरूरत नहीं है काम भी मुझे काफी पसंद आता है बट ये भी काम में रेगुलर नहीं कर पाता हूं किउनकि मेरा चोटा सा शेहर है तो उस सोज़ेसे यह भी काम में जाता नहीं कर पाता हूं उससे अभी में जो करता हूँना portion elly तो वो काम मुझे ज्यादा बढ़िया लगता है और उस काम में slack season थोड़ा बहुत होता भी है लेकिन हमारा काम चल जाता है और profit margin भी उसमें बहुत अच्छा खासा है fancy dress, dry cleaning, साडिया, dry cleaning, roll trace, कोई भी कपड़ा हो blazer, coat, जो हम शादियों में पहनते हैं, कपड़े वो घर से बाहर जब आदमी निकलता है न तो उसको कोई ना कोई अच्छा से कपड़े पहन नहीं होते है ladies जब घर से बाहर निकलती है तो उनको अच्छे से अच्छी साड़ी पहन नहीं पड़ती है और उसको उसकी बहुत ज़्यादा डिमांड है और सबसे ज़्यादा रिस्क भी उसी में क्योंकि महेंगे कपड़े होते हैं, साडियों के कलर लूज होते हैं fancy कपड़े होते हैं इसलिए बहुत ही ज़ादा delicate होते हैं बहुत ही ज़ादा nाजुक होते हैं तो अगर proper knowledge नहीं हो तो damage होने के बहुत ज़ादा chances इसमें होते हैं उसी की हम basic laundry business training यहाँ पर देते हैं दोस्तों और उसमें profit बहुत अच्छा कासा profit होता है जब मेरे पास लोग training के लिए आते हैं तो customer से कपड़ा लेने से लेके customer को सारा काम ready करके देते जब है ना सारा कुछ ready हो जाता है तब हम actual में calculation करते हैं कितना electricity bill लगा कितना chemical लगा कितना time हुमारा गया मेरे shop का rent मेरा खुद का charge सारा कुछ पैसा निकाल के कितने percent profit रहता है यह पूरा detail में calculation हम training में देते हैं इसमें बहुत ज़्यादा profit है बट इसमें risk भी बहुत ज़्यादा है इतना आसान नहीं है यह काम करना क्योंकि मैं अभी 17-18 2002 से कर रहा हूं यह काम आप calculation करके comment box में बत दोस्तों और अच्छा कासा profit है हम अच्छे से lockdown में भी अच्छे से survive कर लिए हमें कोई भी problem नहीं हुई और मेरे जैसे और बहुत सारे business owner है बहुत सारे लोगों को मैं जानता हूं जिनका item बढ़िया से जिनका financial condition है और इसमें आपको जगा चाहिए एक laundry setup के लिए जगा चा सकते हैं उसके बाद में आपको छोटी-छोटी ही machinery चाहिए बहुत ज्यादा बड़ी machinery नहीं चाहिए तो मेरे पास जो machinery है ना आप मेरे वीडियो में सर्च कर लिजे तो मैंने भी ज्यादा investment नहीं किया है बाकी इस business से related और कुछ ज्यादा जानना है ना तो मेरे पास training के ल लाल कलर का बटन आता है subscribe का उसको क्लिक कर देना उसके बाद में bell icon आएगा उसे भी क्लिक कर देना और laundry business से related आप कौन सी category में business करना चाहते हो और उसमें आप deeply अगर कुछ जानना चाहते हो तो भी comment कर सकते हैं दोस्तों मुझे जादा से जादा topic चाहिए वीडियो बनाने क दोस्तों और description box जरूर चेक कीजिए बहुत सारे online product जो मैं लेता हूँ ना online जो खरीता हूँ तो वह भी आप खरीत सकते हैं आपके काम के होंगे description box में इसकी online buy link है कुछ लोगों को पता नहीं होगा ना कहा description box है तो वीडियो स्क्रीन पर वीडियो देखते हो ना तो title पे क् क्लिक कीजिए description box पुल जाएगा बसे यह दोस्तों Instagram पर फॉलो कीजिए और एक चैनल है रादेश हम बहुत सार व्लॉक तो उससे भी जाके सब्सक्राइब कीजिए जय हिन वंदे मातरम जय स्री राम धन्यवार दोस्तों